Dinesh Karthik, ये वो नाम है जो इस समय IPL में खूब चर्चा में है। खास तौर पे जब से उन्होंने मुंबई इंडियंस और सनराइजर्स हैदराबाद के खिलाफ तूफानी पारी खेली है। जून में इस साल टी ट्वेंटी World Cup भी होना है, ऐसे में उनके नाम की चर्चा जोरों तोरों से चल रही है। लेकिन सवाल ये है कि IPL में तहलका मचा रहे Dinesh Karthik जब Indian Team के लिए टी ट्वेंटी इंटरनेशनल खेलते हैं तो उनका खेल किस प्रकार का रहता है, चलिए उस पर एक नजर डालते हैं। सबसे पहले बात करते हैं Dinesh Karthik के अब तक के IPL करियर पर। कार्तिक अब तक IPL में बहुत से टीमों के लिए खेल चुके हैं। इसमें मुंबई इंडियंस, दिल्ली कैपिटल्स और कोलकाता नाइट राइडर्स जैसी टीमें शामिल हैं। केकेआर के तो वो कप्तान भी रह चुके हैं। हालांकि इस समय के आरसीबी के लिए वो खेल रहे हैं। उनके करियर की बात की जाए तो कार्तिक ने IPL में अब तक दो सौ उनचास मुकाबले खेले हैं और इसमें उनके नाम सैंतालीस सौ बयालीस रन दर्ज हैं। IPL में उनका औसत 26 का रहा है। वहीं अगर स्ट्राइक रेट की बात करें तो उन्होंने 135 के स्ट्राइक रेट से बल्लेबाजी की है। IPL में कार्तिक ने बयालीस हाफ सेंचुरीज लगाई है और अगर आरसीबी के खिलाफ वो रुक जाते तो उनकी सेंचुरी भी हो जाती। अब जरा उनके टी ट्वेंटी इंटरनेशनल करियर पर नजर डालते हैं। उन्होंने टी ट्वेंटी में इंडिया के लिए अब तक 60 मुकाबले खेले हैं। इस दौरान उनके बल्ले से छह सौ छियासी रन निकले हैं। यहाँ उनका औसत 26 का रहा है और अगर उनके स्ट्राइक रेट की बात करें तो वो 142 का रहा है। टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में उनके नाम सिर्फ एक ही हाफ सेंचुरी दर्ज है, यानी चाहे बात IPL की करें या फिर टी ट्वेंटी इंटरनेशनल की, उनका औसत करीब करीब एक जैसा ही रहता है। वहीं इंडिया के लिए खेलते हुए उनका स्ट्राइक रेट बढ़ जाता है। अब जरा टी ट्वेंटी World Cup के आंकड़ों पर भी नजर डाल ली जाए। Dinesh Karthik ने 2022 का World Cup इंडिया के लिए खेला था। इसके बाद से वो Team इंडिया से बाहर चल रहे हैं। Dinesh Karthik अब तक टी ट्वेंटी World Cup में 10 मैच खेल चुके हैं। इसमें उनके नाम मात्र इकहत्तर रन ही है, यहाँ उनका औसत मात्र 8 का है। और वहीं अगर स्ट्राइक रेट की बात करें तो 97 के स्ट्राइक रेट से बल्लेबाजी करते हैं। कार्तिक ने इंडिया के लिए 2007, 2010 और 2022 का World Cup खेला है। इस दौरान उनके बल्ले से मात्र 10 ही चौके आए हैं। वहीं IPL में इस बार का सबसे लंबा छक्का लगाने वाले प्लेयर Dinesh Karthik ने World Cup में एक भी छक्का नहीं लगाया है। अगर World Cup के रिकॉर्ड से बात करी जाए तो देखना यह है कि क्या Dinesh Karthik को इस बार दोबारा मौका मिलता है, क्योंकि World Cup में उनके आंकड़े अच्छे नहीं हैं। IPL में बेशक अच्छे हैं, 2022 के भी IPL में अच्छा खेले थे, इसलिए उनको Team में जगह मिली थी। लेकिन इस बार ये देखना होगा कि क्या Team में उनको जगह मिलती है या नहीं मिलती, क्योंकि World Cup के आंकड़ों में देखा जाए तो बहुत ही ज़्यादा उनका मतलब परफॉर्मेंस ख़राब है।